Love Infinite में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। तो कैसे हैं आप सब? बहुत अच्छे होंगे। तो फिर ये तो मैं आशा ही करती हूँ और कामना भी यही करती हूँ कि आप हमेशा, चाहे कुछ है चाहे नहीं है, चाहे कोई है चाहे नहीं है, आप हमेशा खुश एंड जॉयफुल रहें। मैं यही कामना करती हूँ। तो चलिए इसी कामना के साथ शुरू करते हैं कि आज का दिन आपका, ठीक है। तो अब बात करते हैं कि नेक्स्ट सेवन डेज़ तक, आज के पहली तारीख से लेकर सात तारीख तक आपका टाइम कैसा रहने वाला है। इसमें आपको इन दोनों डेक में से एक को चुनना होगा, ठीक है। तो the first one is earth mother. Earth mother आप जानते ही हैं, अर्थ हमें सब कुछ देती है, सब कुछ आज हमारे पास जो भी है वो सब कुछ अर्थ के थ्रू ही है। तो आप फर्स्ट कार्ड अर्थ मदर चुन लीजिए, feel loved and comforted. The first one is earth mother and the second one is sky father. और ये भी आपको मालूम है कि जो ऊपर आसमान है उसे हम फादर ही कहते हैं, कि क्योंकि ऊपर से जो वर्षा होती है उसी से ही धरती माँ पेनिट्रेट होती है और फ्लोरिश होती है, नरिश होती है, और वहीं से जो हमें फूड मिलता है वो फूड खाकर हम भी नरिश होते हैं। तो यहाँ पर यही बात हो रही है कि आप या तो स्काई फादर को चुन लीजिए या अर्थ मदर को, दोनों ही एक बात है, लेकिन पोलैरिटी तो दोनों जगह है ना। जैसे आपका रिलेशनशिप होता है फीमेल एंड मेल, इसी तरह से हर जगह फीमेल एंड मेल पोलैरिटी पूरे यूनिवर्स में है ही है। तो इन दोनों में से एक को चुन लें, थोड़ी गहरी सांस लें और एक डेक को चुनें। थैंक यू सो मच, आपने फर्स्ट डेक को चुना। तो अब बात करते हैं अर्थ मदर की। ब्यूटीफुल ड्राइंग, ब्यूटीफुल राइट कि फील लव्ड एंड कंफर्टेड। तो अब आप रीडिंग को देखेंगे तो लव्ड फील करें और कंफर्टेड फील करें। यहाँ आपको गाइडेंस भी मिलेगी और प्लस सेवन डेज़ में आपकी क्या फीलिंग्स आ रही हैं वो भी हम चेक करेंगे। अभी देख लेते हैं कि up to seven days, one two three four five six seven, okay, in seven days में आपके लिए क्या रहने वाला है। तो first card is blessings, ace of swords, it's a big blessing. आप जो भी अभी तक आपने 2020 में जो भी ब्लेसिंग्स मांगी और जो भी आप चाहते थे, घर, परिवार, अपने लिए, अपनी बॉडी के लिए, अपनी माइंड के लिए, अपनी सोल के लिए, वो सब आपके लिए आ, सारे क्वेश्चंस का जवाब येस में आता है, क्योंकि एंजल्स आपको कहते हैं कि यस आ, ये सब होके ही रहेगा। तो आपको परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। बस यहाँ देखने की ज़रूरत है कि आपकी डिज़ायर सच में एक प्योर डिज़ायर थी या फिर सिर्फ फिज़िकल डिज़ायर थी। तो physical and pious soul desire में अंतर है, ठीक है। तो वाह, five of swords, यहाँ भी एक और स्वॉर्ड यहाँ पर यानी कि आपने जो कहा, जो भी यूनिवर्स में आपने मैनिफेस्ट किया, जो भी आप अफर्मेशंस लिखते हैं, चाहे मेरे बताई गई पर्सनल रीडिंग के थ्रू, जो भी आपको गाइडेंस मिली उसके थ्रू, या फिर कैसे भी करके आपने सीखा, हीलिंग सीखा है, अफर्मेशन लिखना सीखा है, अफर्मेशन देना सीखा है, चाँद सितारों से बात करना सीखा है, जो भी आपने यूनिवर्स से कन्वर्सेशन करना सीखा है, वो बिल्कुल बिग यस है इसके लिए। और धरती पर थ्री डी वर्ल्ड की बात करें, माँ धरती जो है अर्थ मदर हैं, वो आपको आशीर्वाद दे रही हैं कि आपको थ्री डी वर्ल्ड में जो भी आपने अपने लिए मैनिफेस्ट किया है फिजिकल फॉर्म में, घर, परिवार, जॉब, फिजिकल रिलेशन और या फिर आपका रिलेशन के साथ साथ न्यू बर्थ के लिए, चाहे वो आपने किसी को न्यू बर्थ देना है या फिर अपना ही ट्रांसफॉर्मेशन करना है एज अ न्यू बर्थ, तो ये यहाँ पर यही गाइडेंस और ब्लेसिंग्स आ रही हैं कि आपके लिए it's a big yes. First day ऐसा ही है आपके लिए, जो भी आपने विश किया वो होगा। सेकेंड डे आपके लिए ये है एंड द थर्ड डे आपको ये फील हो सकता है कि मुझे क्या मिला। तो बार बार ये ना सोचे कि मुझे क्या मिला, टेन ऑफ सॉर्ड्स ये आ रहा है इस तरह से। अगर आपको ये बार बार ये लगेगा कि ओ मुझे मिला ही क्या है लाइफ में, कुछ भी तो नहीं रहा ये वो, तो मैं बार बार कहती हूँ चाहे कुछ है चाहे नहीं, कोई है चाहे नहीं, आपको हमेशा जॉयफुल रहना है। जॉयफुल रहने के लिए हमें ना तो मटीरियल की ज़रूरत होती है, ना ही किसी और पर्सन की होती है, चाहे वो हमारा अपना लवर हो, चाहे वो हमारा हस्बैंड हो, spouse हो, कोई भी हो। सच बता रही हूँ मैं, जॉयफुल अगर आपको रहना है ना तो इन सब की ज़रूरत है ही नहीं। ना उनको उनका फिजिकल फॉर्म में होना ज़रूरी है, ना ही उनकी याद या उनकी फ़ोटो या उनका कोई सामान थ्री डी फॉर्म में होना ज़रूरी है, नहीं है ज़रूरी। जॉयफुल अगर आपको रहना है तो आपको किसी भी चीज़ की ज़रूरत नहीं है। हाँ, ये बात सही है, मदर अर्थ हमें खाने के लिए देती हैं, बॉडी है हमारी तो उसको ज़िंदा रखने के लिए खाना ज़रूरी है, वो ठीक है, वो आप कमा भी रहे हैं, वो आपकी सारी विशेष कंप्लीट हो रही हैं, ठीक है। थर्ड डे अगर आपको ऐसा लगे तो परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। फाइव फिफ्थ फोर्थ डे आपको ये लगेगा फाइव ऑफ वांड्स जैसा कि कुछ ना कुछ कन्फ्लिक्ट चल रहा है। ज़रूरी नहीं है बाहरी रूप से किसी दोस्त से या किसी से आपका कन्फ्लिक्ट चले या लड़ाई झगड़ा हो जाए या आर्गूमेंट हो जाए। बात यहाँ पर यह भी है कि क्योंकि आप अपने दिल में मंथन कर रहे हैं, आ, समुद्र मंथन जिस प्रकार होता है, तो वो अगर आपके मन में सोल मंथन चल रहा है ना, तो ये वही मंथन की कार्ड आ रहा है कि आप मन ही मन में सोचेंगे कि मैंने अब तक क्या पाया क्या खोया, और एग्जैक्टली ज़्यादा शायद आपने पाया ही होगा। आपका रिजल्ट फोर्थ डे में यही मिलेगा कि हाँ मैंने अधिकतर पाया ही है। खोना तो ये माइंड कहता है मैंने खो दिया, मैंने खो दिया, मैंने खो दिया। आप कुछ नहीं खोने वाले, आप कुछ भी नहीं खोने वाले, अधिकतर आपने लाइफ में पाया ही है। अब आप देख लीजिए ना, खूबसूरत आंखें हैं आपकी, खूबसूरत बॉडी है आपकी, सांसें अपने आप आ रही जा रही हैं, एफर्ट तो नहीं करना पड़ रहा ना कि चलो एक इनहेल लेते फिर भूल गए एक्सहेल लेना तो ओह अब क्या होगा, ये तो इनहेलिंग ही होती जा रही है, नहीं ना। तो एक बार इनहेलिंग हो रही है, एक बार एक्सहेलिंग हो रही है, एक बार इनहेलिंग हो रही है, एक बार एक्सहेलिंग हो रही है, ऑटोमेटिकली हो रही है। ऑटोमेटिक मशीन है हमारी बॉडी, तो ऑटोमेटिक ही इनहेलिंग एक्सहेलिंग हो रही है, तो उसके लिए भी तो थैंकफुल रहना चाहिए हमें। तो फिफ्थ डे आप ये ऐसा ही करेंगे, अपने आप को, अपनी बॉडी को, अपनी सोल को पहचानेंगे और आपको ये लगेगा कि हाँ ये इनहेलिंग एक्सहेलिंग अपने आप हो रही है, ईश्वर के थ्रू हो रही है। मदर अर्थ ने हमें जो खाना दिया है वही खाना हमारे बॉडी में ऊर्जा बन के, एक एनर्जी बनकर अप एंड डाउन हो रहा है और ये हमें एफर्ट नहीं लगाना पड़ रहा है। और इसके लिए हमें बहुत ज़्यादा शुक्रगुजार रहना चाहिए मदर अर्थ का, यूनिवर्स का, गॉड का, एंजल्स का, अपने एंसेस्टर्स का या ग्लोबल एंसेस्टर्स का। ठीक है, तो आप फिफ्थ डे इस तरह से रहेंगे। सिक्स्थ डे आपका सिक्स्थ डे आप हो सकता है अपने पर्सन से मिलें जो कि आपको लगता था कि ये बहुत ही ईगोइस्टिक हैं, एरोगेंट टाइप के हैं, बात नहीं करते हैं, तमीज़ से नहीं बोलते हैं, इस तरह के बहुत सारे आपके क्वेश्चंस माइंड में आएंगे क्योंकि थर्ड डे आपका ऐसा था कि मेरे पास है ही क्या, लेकिन सिक्स्थ डे आपको लगेगा कि ठीक है वो अगर ऐसे हैं तो मुझे भी संभल जाना चाहिए, क्योंकि यहाँ पर एंजल्स फर्स्ट कार्ड में फर्स्ट डे आज ही के दिन आपको ये बता रहे हैं कि ब्लेसिंग्स तो आपके लिए बहुत अच्छी ही है। सेवेंथ कार्ड, तो सेवेंथ डे आपको ये लगेगा प्रिंसेस ऑफ स्वॉर्ड्स की तरह। यहाँ स्वॉर्ड्स बहुत आई हैं आपकी, देखिए one two three four five, five swords. यहाँ पर सारी ही की सारी बात कम्युनिकेशन पर है, आपके बोलने के तरीके पर है, आपके सोचने के तरीके पर है, आ, क्या आपका थॉट था, क्या आपकी फीलिंग्स थी, इसके ऊपर बात हो रही है, क्योंकि आपकी फीलिंग्स कुछ ज़्यादा ही आ, प्रखर होकर निकल रही है इस टाइम। तो देख लेते हैं सेवेंथ डे आप बहुत ज़्यादा अपने आप को बैलेंस करेंगे। यहाँ पर कार्ड्स को और शफल करते हैं कि आपके पर्सन क्या सोचते हैं और क्या करेंगे, ठीक है ना, आपके पर्सन क्या सोचते हैं और क्या एक्शन ले सकते हैं। You are the mirror of my soul, वो ये सोचते हैं कि you are the mirror of my soul, तो आपको परेशान होने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है, ठीक है। और अगर आपने master of the masters the Gita, Gita deck से चुनते हैं, श्री कृष्ण आपको क्या आशीर्वाद और ब्लेसिंग्स देना चाहते हैं। Only one card please, only one card, thank you so much. God's reciprocation, देखिए जो आप दे, दे रहे हैं ना, यूनिवर्स में भेज रहे हैं, जैसे भी अफर्मेशंस, मैं कह रही हूँ ना, आपने बहुत अच्छी अफर्मेशंस भेजी हैं अपने लिए, अपने परिवार के लिए, तो यहाँ तो रिकन्सिलिएशन के साथ साथ रीयूनाइट का भी साइन बन रहा है। गॉड्स रेसिप्रोकेशन, यानी कि जो आपने कहा वही आपको मिल रहा है, जो भगवान से आपने मांगा, यूनिवर्स से मांगा, वो आपको मिल रहा है। जैसा भी आपने मांगा, बस आपने ये कहा कि okay I am surrender to you, मैं यूनिवर्स को, अपने एनर्जी को, सब कुछ को यूनिवर्स को सौंप देती हूँ।
आपने सब कुछ भगवान पर सौंप दिया तो विद इन सेवन डेज़ आपको इसी तरह की ब्लेसिंग्स मिलने वाली है मदर अर्थ से एंड द गॉड से। गॉड को आप कुछ भी समझें, एंजल्स समझें, अपना जो भी ईश्वर को आप मानते हैं वो समझें, किसी भी धर्म में हो सबके लिए एक ही बात है। और सबके धर्म में अलग-अलग भगवान हैं, लेकिन सभी भगवानों को अगर और डीप स्टडी किया जाए तो सभी के सब एक हैं, चाहे जीसस हैं, अल्लाह हैं, कृष्ण हैं, राम हैं, शिवजी हैं, आदि योगी तो शिवजी ही हैं, बाकी सब ही एक ही हैं। एंजल्स के भी अलग-अलग रूप देखे जाएं तो उसमें भी भगवान इंद्र आते हैं, कृष्ण आते हैं, उनके असिस्टेंट आते हैं, ये सभी आ, मदर गाइया आती हैं। तो ये सभी जो है एक दूसरे से इंटरकनेक्टेड हैं। बस हमने यहाँ पर अपने माइंड से अपने अपने रिलीजन को अलग करके उनमें लड़ाई करते हैं, तो ऐसा ना करें। बात ही, बाकी बात यह है कि आपने जो पाया वो आपको मिलेगा ही मिलेगा, सॉरी आपने जो बोया वो आपको मिलेगा ही मिलेगा। तो ये आपकी फर्स्ट जिन्होंने किया, चूज़ किया अर्थ मदर को, उनके लिए ये फीलिंग्स और ये मैसेजेस आपके लिए आए हैं, आपके गॉड से, एंजल से, प्लस आपके पर्सन के थ्रू आपको ये मैसेजेस मिले हैं। आपका रिकन्सिलिएशन पक्का समझिए, एंजल्स आपको पूरी तरह से आशीर्वाद दे रहे हैं। Thank you so much. अब आगे बारी आती है जिन्होंने स्काई फादर को चुना। Thank you so much. आगे देखते हैं कि आपके लिए क्या ब्लेसिंग्स हैं, आपके पर्सन की क्या फीलिंग्स हैं और विद इन सेवन डेज़ आपके साथ क्या होने वाला है। एंजल्स का नाम ले लें, अपने ईश्वर का नाम ले लें। चलिए, तो फर्स्ट नाइन ऑफ स्वॉर्ड्स, आपके इसमें फर्स्ट कार्ड आया है नाइन ऑफ स्वॉर्ड्स का, यानी कि आपको लग रहा है कि इतना दुख, इतना परेशानी सब मेरी लाइफ में आना है क्या। अगर इस तरह की फीलिंग्स आपके 2020 में आई और आज के दिन भी ऐसा ही लग रहा है तो परेशान ना हो, क्योंकि लाइफ में परेशानियां सबकी लाइफ में आती हैं, तो परेशान होने की ज़रूरत नहीं होती है। बस ये देखना होता है कि एग्जैक्ट इस परेशानी से मैंने लेसन क्या सीखा। मुझे मान लीजिए किसी ने धोखा दिया या पैसे का लॉस हुआ या कोई पर्सन चला गया या आपका लव्ड वन अब इस धरती पर नहीं है, उनको मिस कर रहे हैं या उनको खोने का कोई डर लग रहा है आपको, तो उस चीज़ से आप सीख क्या रहे हैं। अगर किसी चीज़ से डर लग रहा है ना तो उसको आगे बढ़ाइए, उस डर से आगे, उसको, उस डर को जीतने की कोशिश कीजिए, क्योंकि कुछ भी खोता नहीं है इस यूनिवर्स में, कुछ खोता नहीं है, बल्कि हमें लगता है कि खो रहा है, जो आया है वो जाएगा ही भी, ये आपको पता ही है। तो फर्स्ट डे अगर आपको ऐसा लग रहा है तो ये आपके लिए कार्ड आ रहा है कि जो आया है वो जाएगा भी। और eight of swords, eight of wands आपके लिए रिवर्स में आया है कि हो सकता है कि आप जिस ओर जाना चाह रहे हैं वो शायद डायरेक्शन ही सही ना हो, जिस चीज़ के लिए आप परेशान हो रहे हैं वो डायरेक्शन ही सही ना हो, वो सोचने का तरीका ही गलत हो। स्काई फादर जिन्होंने चुना है उनके लिए ये बात हो रही है कि आपके अंदर फेमिनिटी बहुत ज़्यादा है शायद, और विक्टिम मोड में आने की बात बार बार हो जाती है कि ओ मेरे पास कुछ नहीं है, कुछ नहीं है, मैं खो दूंगा या खो दूंगी, ऐसा अगर फीलिंग आ रही है तो ऐसा ना सोचें, क्योंकि अपनी मस्कुलिनिटी को जगाएं। स्काई फादर मस्कुलिनिटी की ओर इशारा करते हैं। देखिए आ गया ना मस्कुलिनिटी का कार्ड, किंग ऑफ वांड्स। यहाँ पर यही बता रहे हैं कि अगर आपका प्यार खोने की कगार पर था तो वो वापस ज़रूर आएंगे, आपको मिलेंगे ज़रूर और आपसे बात भी ज़रूर करेंगे। किंग ऑफ वांड्स यही कहते हैं कि आपके पर्सन बहुत ही energetic, enthusiastic, smart looking and smart mind के भी हैं और वो आपको ज़रूर बात करेंगे, आपकी ओर बात करेंगे, आपकी ओर कोई मैसेजेस या कॉन्टैक्ट मैसेज कोई किसी ना किसी तरह से ज़रूर करेंगे थर्ड डे। अब ये बात आती है फोर्थ डे में सेवन ऑफ वांड्स, और आपके पर्सन यही सोचेंगे कि अब मुझे किसी और के बारे में, आपके बारे में यानी कि किसी और से नहीं सुनना है, यानी कि वो पूरी तरह से ग्राउंडेड हैं और एक्शन लेने के लिए पूरी तरह से रेडी हैं। आपको फर्स्ट डे आज की तरह परेशान होने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, क्योंकि फोर्थ डे आपको आपका पर्सन कोई ना कोई मैसेज देंगे, प्लस साथ ही साथ एक्शन भी ज़रूर उठाएंगे कोई ना कोई जो आप चाहते हैं। कोई ना कोई का मतलब है कि जिस बात से आप परेशान हैं ना, फोर्थ डे आपको उसका एक्शन या रिजल्ट मिलने वाला है। फिफ्थ डे ये होगा कि सिक्स ऑफ वांड्स आया है कि आप पूरी तरह से आप सोचेंगे कि हाँ हाँ ठीक है, अब जो होना है वो होके रहेगा। कुछ ना कुछ ड्रीम्स में या मैसेजेस, मेडिटेशन के दौरान कुछ ना कुछ मैसेजेस आपको मिलेंगे थर्ड एंड फोर्थ डे। तो फिफ्थ डे आपको ये लगेगा कि ठीक है, जो ईश्वर कर रहा है वही सही, जो यूनिवर्स मेरे लिए कर रहा है वही सही, अब मुझे किसी और के बारे में सोचने की ज़रूरत नहीं और ना ही बहुत ज़्यादा परेशान होने की ज़रूरत है, क्योंकि ऐसे में तो मैं अपनी माइंड को खोती जा रही हूँ, अपना माइंड बैलेंस खोती जा रही हूँ और बॉडी में भी एक हो रहा है, बॉडी एक हो रहा है, बॉडी में पेन हो रहा है, तकलीफ़ हो रही है, सर्दी गर्मी का एहसास नहीं हो रहा या तकलीफ़ हो रही है बहुत ज़्यादा, बहुत ज़्यादा ठंड लग रही है, बहुत ज़्यादा गर्मी लग रही है और मैं ध्यान भी नहीं रख पा रही अपना या पा रहा हूँ। तो अगर आपको इस तरह की फीलिंग आ रही है तो प्लीज़ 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 बहुत ध्यान रखें, क्योंकि ठंड बहुत बढ़ती जा रही है। पहला दिन है साल का और अपना ध्यान आज से रखना शुरू करें, क्योंकि आपका ध्यान सिर्फ आप ही रखेंगे, आपकी बॉडी का ध्यान सिर्फ आप रखेंगे और आपके माइंड का ध्यान भी आप ही रखेंगे, तभी तो जाके ये सारी चीज़ें मिलकर आपकी सोल को नर्चर करेंगी, तभी तो आपकी सोल खूबसूरत बनेगी। तो नंबर सिक्स डे आपके अंदर से कोई भी तरह का ईगो या नेगेटिविटी ख़त्म होने वाली है, इसलिए यहाँ पर डेथ कार्ड आया है। डेथ कार्ड ये बता रहा है कि आपके अंदर से नेगेटिविटी ख़त्म हो जाएगी और सिक्स्थ डे में आप बिल्कुल नए इंसान की तरह बनकर आएंगे।
सेवेंथ डे में आपको यही लगेगा कि हाँ, अब मुझे जजमेंट मिली है, अब मुझे न्याय मिला है, अब मैं किसी भी तरह की चीज़ को सही गलत को सही तरीके से देख पा रहा हूँ या पा रही हूँ। मतलब चाँद और सूरज का मेल हो जाएगा, यानी कि यिन एंड यांग का mail. Mail in the sense bodily नहीं है, यहाँ पर आप अपनी बॉडी, माइंड एंड सोल से मिल पाएँगे। आप समझ पाएँगे कि अरे इतने बार बार परेशान रह के, विक्टिम मोड में पड़े रह के, कोप भवन में बैठे रह के तो कुछ होने वाला नहीं है। किसी को खोने के डर से अगर मैं चुपचाप बैठा रहूँ या बैठी रहूँ तो क्या मेरी माइंड बॉडी सोल नर्चर होगी? इसलिए मैं कहती हूँ बार बार कि ये जजमेंट आपके लिए ये आएगा और आप सेवेंथ डे आप ये कहेंगे कि कि मुझे क्या करना चाहिए, मुझे ये, मैं जो ये कर रहा हूँ या कर रही हूँ ये क्यों कर रही हूँ। इसलिए मैं ये बार बार कहती हूँ कि क्यों का सवाल अपने आप ज़रूर उठाइए कि आज मैं जो कर रही हूँ क्यों कर रही हूँ, अभी मैं जो खा रही हूँ क्यों खा रही हूँ, अभी मैं जो सोच रही हूँ क्यों सोच रही हूँ, है ना, और इससे क्या रिजल्ट मिलने वाला है। जो मैं सोच रही हूँ क्या उससे मेरा माइंड बॉडी सोल अच्छी रहेगी, जो मैं कर रही हूँ क्या उससे मेरी माइंड बॉडी सोल बहुत अच्छी हो जाएगी, जो मैं कर रही हूँ क्या मैं, और जो सोच रही हूँ और जो मैं परेशान हो रही हूँ तो क्या इससे मेरी माइंड बॉडी सोल बहुत अच्छी हो जाएगी? नहीं। अगर नहीं में जवाब आता है तीनों का, और क्यों और कैसे में, और हर किसी का जवाब क्यों नहीं में आता है, तो उस चीज़ को छोड़ दीजिए। फर्स्ट डे अगर आपको इस तरह का विक्टिम मोड जैसा लग रहा है, मैं उसको खो दूंगी, क्या करूंगी, ये नहीं, तो ये आप ये सोचिए कि क्या वाकई आपके किसी और के चले जाने से आपका माइंड बॉडी सोल ख़त्म हो जाएगा, इम्बैलेंस हो जाएगा, आप इस जीने के लायक नहीं रहेंगी? ऐसा नहीं होता है। जो आया है वो जाएगा भी, आप भी आए तो आप भी जाएंगे। मैं ये कामना नहीं करती, लेकिन जो सच है वो बोल रही हूँ, जो फैक्ट है वो बोल रही हूँ। जो आया है वो जाएगा, छोटे से छोटा कीट पतंगा से लेकर बड़े से बड़ा, है ना, जो जिसका उदय हुआ है उसका अंत ज़रूर होगा। तो बात यहाँ पर आ रही है, जिसका रोज़ उदय और अंत होता है वो सूरज चांद सितारे ये हमेशा रहते हैं, ये अपरिवर्तनीय है, ये परिवर्तन नहीं आता इनमें, ये फिर भी इनमें परिवर्तन आता है। इसलिए मैं कहती हूँ कि चेंज इज़ परमानेंट, बाकी कुछ भी परमानेंट नहीं है। आज अगर आप दुख में महसूस कर रही हैं तो फिर सुख भी आएगा। आज सूरज है तो फिर शाम को चांद भी आता है, अभी चांद है रात को तो फिर सुबह सूरज आता है। ये प्रोसेस हमेशा चलता रहता है। और इतने प्यारे प्रोसेस को इतनी खूबसूरती से जो ये सब कुछ प्रोसेस चल रहा है, स्काई में चल रहा है, ये जो प्रोसेस, प्लैनेट्स घूम रहे हैं इतनी ज़बरदस्त तरीके से, इतनी स्पीड से, इतनी ग्रेटिफिकेशन के साथ एंड गुरुत्वाकर्षण के साथ जो ये सब कुछ प्लैनेट्स अपनी अपनी जगह पर घूम रहे हैं, अपना अपना काम कर रहे हैं। ऐसा तो नहीं है पृथ्वी अपनी धुरी को छोड़कर कहीं और चली गई <laughs> या सैटर्न कहीं और अर्थ की लाइन पर आ गया <laughs> या फिर कोई कहीं और आ गया, कोई कहीं और आ गया। चांद ने कहा आज तो वहाँ से उगूंगा, सूरज ने कहा आज यहाँ से नहीं, आज पश्चिम से उगता हूँ, चलो देखते हैं क्या होता है। <laughs> लेकिन हमारा इंसानी माइंड क्या कहता है, हमारा मानस पटल क्या कहता है, वो ये कहता है कि अरे मैं तो दुखी हूँ, चलो दुखी हो लिया जाए आज के दिन, नहीं, फर्स्ट डे है, साल का पहला दिन है, खुश हो जाइए, चीयर अप हो जाइए, जॉयफुल रहिए, कुछ भी हो, कुछ है चाहे नहीं, कोई है चाहे नहीं, आपको दुखी होने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। तो विद इन सेवन डेज़ आपकी इस तरह की हालत रहने वाली है और अगर आपके करंट सिचुएशन तो आपकी 7 दिन के अंदर ऐसी रहने वाली है। तो आपके पर्सन आपके लिए क्या सोचते हैं? I will free myself soon to be with you. देखिए, आपके पर्सन जिनके बारे में आप वेट कर रहे हैं, सोच रहे हैं, तो वो ये कह रहे हैं कि मैं अपने आप को बहुत ही जल्दी फ्री करता हूँ आपकी तरफ आने के लिए, तो परेशान होने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। श्री कृष्ण से ओम नमो भगवते वासुदेवाय। तो एक कार्ड हम ले लेते हैं कि ये हमें आपके, आपके लिए क्या गाइडेंस देते हैं। ओनली वन कार्ड। जय Shri Krishna। Only one card. Thank you so much. Wisdom, आपके अंदर बहुत ज्ञान है और इसी ज्ञान को तो पाने के लिए आपको इस तरह से रखा जा रहा है। जब भी इंसान आइसोलेशन में होता है, बहुत अति दुख मिल जाता है, अति संघर्ष आता है, बहुत सारे धोखे मिलते हैं, तो समझ जाइए, समझ जाइए, समझ जाइए कि you are the unique one. आप यहाँ पर गिवर हैं, आप एज ए स्काई फादर हैं, आप एज ए अर्थ मदर हैं, आप एज अ गॉड हैं, आप यहाँ पर इस धरती पर you are the unique one. तो अपने आप को संभालिए और दूसरों को भी ज्ञान दीजिए। यहाँ पर यही आता है। आपके कई सारे रूप हैं, आपको बहुत सारा ज्ञान प्रदान किया जा रहा है। इसी तरह से बहुत सारे दुख में रखने के बाद आपके अंदर ईगो का शेडिंग ख़त्म होगा, ईगो मेल्ट होगा। आपके अंदर जितनी भी नेगेटिविटी है, जो भी तरह की नेगेटिविटी है ना, फियर है, एंग्जाइटी है, एंगर है, ये सारी चीज़ें आपकी ईश्वर नेगेटिविटी के रूप में बाहर निकाल देने वाला है, फेंक देने वाला है। विद इन सेवन डेज़ आपकी बहुत अच्छी नर्चरिंग होगी, बहुत अच्छी सोल पर्जिंग होगी। और ठीक है, तकलीफ़ होती है, तकलीफ़ के बाद ही तो अब सोना है, सोने को इतनी हाई टेम्परेचर में तपाया जाता है, पूरी तरह से उसे आग में झोंक दिया जाता है, उसके बाद ही तो सोने के आ, आ, वो ऑर्नामेंट्स बनते हैं, बनते हैं ना। तो ये सभी कुछ आप जानते हैं, सबको सब चीज़ का ज्ञान है, लेकिन हम करते क्या हैं, हम कहते हैं सबसे आसान चीज़ क्या है, चलो भाई बिस्तर में पड़े रहना और रोते रहना। सबसे आसान काम हम ढूंढ लेते हैं, लेकिन सबसे मुश्किल काम को करने से डरते हैं। तो बस अपने अंदर की शक्ति को जगाइए, अपने सातों चक्रों को बैलेंस कीजिए, मणिपुर चक्र को बैलेंस कीजिए, सब कुछ आपके अंदर है ही है और वो जो सब कुछ आप सोच रहे हैं वो आपको मिलेगा ही मिलेगा। तो thank you so much for watching. जिन्होंने स्काई फादर सेकेंड डेक को चुना, thank you so much and wish you all the best and wish you very very happy new year. हमेशा जॉयफुल रहिए, खुश रहिए, कुछ है चाहे नहीं, कोई है चाहे नहीं, हमेशा खुश रहिए, अपनी माइंड बॉडी सोल को बैलेंस कीजिए। Thank you so much for watching. Have a nice day.